अस्सलाम वालेकुम Fezi's Foods शो में आपको वेलकम कहती हूँ। आज बनाने रहे जा रही हूँ chick peas lentils चिकन और लौकी में, जिसको हम लंबे kaddu भी कहते हैं। चने की दाल को हम अलहदा से बॉईल कर लेंगे। फिर इसके लिए जो हमें चीज़ें चाहिए होंगी उसमें ऑनियन, टमाटर, गार्लिक, जिंजर और ग्रीन चिली हैं। इनको हम चॉप कर लेंगे। चॉप करने के बाद हम जो लौकी है इसको पील कर लेंगे। पील करने के बाद हम इसको करेंगे चॉप। चॉप करने के बाद हम इसको रखेंगे एक साइड पे। ये मैंने चॉप करके एक साइड पे रख दी हैं। अब हम जिस, जिन चीज़ों की ज़रूरत होती है वो हम लेंगे। उनमें चिकन, मैंने चिकन लेग पीस लिए हैं। इसके ऊपर हमने लगा दिए हैं कट। कट लगाने के बाद हमने वेजिटेबल एक साइड पे रखी और चिकन भी एक साइड पे रखा। ये देखें मैंने ऐसे कट लगा लिए हैं इसके ऊपर। अब इसके बाद हम तैयार करेंगे मसाला, जिसमें हम चिकन और फिर वेजिटेबल साथ में हम chick peas lentil इसमें शामिल करेंगे। अब इसके साथ मुझे चाहिए होगा थोड़ा सा गरम मसाला जो मैंने हो लिया। इसमें सिनेमन स्टिक मैं लूँगी, ब्लैक पेपर लूँगी, कार्डमम लूँगी, क्लोव्स लूँगी और थोड़ा सा मैं लूँगी सूखी मेथी, कसूरी मेथी। फिर मैं लूँगी धनिया और ज़ीरा, इसके सीड लूँगी। फिर थोड़ा सा मैं लूँगी जो मेथी दाना होता है वो हम इसमें शामिल करेंगे। अब इसमें होल मसाले को हम एक साइड पे रख देंगे। फिर हमने वेजिटेबल जो चॉप की हैं वो हम शामिल करेंगे। ये वेजिटेबल ऑलरेडी मैंने चॉप कर ली थी। इसमें मैंने लिया था ऑनियन लिया थोड़ा, एक मीडियम साइज़ का मैंने ऑनियन लिया था और एक मैंने बड़े साइज़ का लिया था टमाटर। ऑनियन और टमाटर, जिंजर और गार्लिक को पहले हम शामिल करेंगे, फिर हम इसमें बाद हरी मिर्चें बाद में शामिल करेंगे। पहले हम पैन में लेंगे थोड़ा सा ऑयल। इसके साथ हम मसाला तैयार करेंगे। बाद में हम थोड़ा सा जो हमने चिकन लेग पीस ली थी वो हम इसमें शामिल करेंगे। तो हम, हमने ये जो टमाटर, ऑनियन, गार्लिक, जिंजर है पहले हमने ये शामिल कर लेना, हरी मिर्चें हम शामिल करेंगे बाद में। हम फ्लेम ऑन कर लेते हैं। फिर हम रखेंगे ऊपर एक पैन जिसमें हम ये मसाला बनाएंगे। पैन में हमें चाहिए होगा ऑयल, हम ऑयल शामिल कर लेते हैं। ऑयल हमें चाहिए होगा तकरीबन हाफ कप।
अब मैं शामिल करने जा रही हूँ पैन में ऑयल। मैंने लिया तकरीबन हाफ़ कप के लगभग ऑयल। साथ में हमारे दूसरे पैन में हमने बॉयल कर लिया अपने चने की दाल, यानी कि chick peas lentil. अब हम इसमें शामिल करने जा रहे हैं वेजिटेबल, जिसमें शामिल थे ऑनियन जो मैंने एक बड़े साइज़ की ऑनियन ली थी और टमाटर लिए थे, वो हम इसमें शामिल करने जा रहे हैं। साथ में शामिल कर देंगे हम टमाटर भी और गार्लिक और जिंजर भी। हम लोग उतनी देर तक ये चारों चीज़ें फ्राई करेंगे ऑयल में जब तक ऑनियन और गार्लिक की खुशबू नहीं आने लग जाती, उतनी देर तक हम इसको ऑयल में थोड़ी देर फ्राई करेंगे। तो तब तक हमारा जो टमाटर है और ऑनियन है उसके साथ हमारा ऑनियन का कलर भी चेंज हो जाएगा थोड़ा सा। तकरीबन तीन से तीन, दो से तीन मिनट इसको लगेंगे तो हमारे ऑनियन और टमाटर भी सॉफ्ट हो जाएंगे और इनका कलर भी चेंज हो जाएगा। तो चले हम उतनी देर तक इसको करते हैं, फिर उसमें शामिल करेंगे हम चिकन लेग पीस। अब हम शामिल करेंगे थोड़ी देर में इसमें चिकन लेग पीस, वो इसके अंदर चली जाएंगी। टमाटर और ऑनियन इकट्ठे ऐड करने से, साथ में गार्लिक ऐड करने से हमारा मसाला जो है वो थोड़ा पानी छोड़ेगा। हम इसको पानी को थोड़ा ड्राई करेंगे। ये देखिए हमारे मसाले का तकरीबन कलर चेंज हो गया और ऑनियन भी थोड़ा सॉफ्ट हो गए हैं और जो हम हमने टमाटर ऐड किए थे वो भी सॉफ्ट हो गए हैं। अब हम इसमें शामिल करने जा रहे हैं चिकन लेग पीस, जिसके ऊपर हमने कट लगा के रखे हुए थे, वो हम शामिल कर देते हैं। शामिल करने के बाद हम इसमें थोड़ा सा चम्मच हिलाएंगे, फिर बाद में हम शामिल करेंगे थोड़ा सा जो स्पाइसेस थे। अब हम इसका ढक्कन बंद कर देती हैं ताकि इसके अंदर आ जाए थोड़ी स्टीम। स्टीम आने के बाद जब ये पानी छोड़ेगा तो चिकन तो फिर ये गलाने में बहुत आसान होगा, क्योंकि पीस जो है वो थोड़े बड़े साइज़ के हैं, इसलिए वो पकने में बहुत आसानी रहेगी। मैंने इसके ऊपर लिड रख दिया, ये देखें। अब हम शामिल करने जा रहे हैं इसमें सॉल्ट, पेपर और टर्मरिक पाउडर, वो मैं शामिल करके इसमें चम्मच हिलाऊंगी। अब हम इसमें शामिल करेंगे मसाले, जिसमें है black cardamom, black pepper, cinnamon stick, cloves, coriander seed, cumin seed, कसूरी मेथी है और थोड़ा सा मेथी दाना।
अब हम तकरीबन पाँच से सात मिनट तक चिकन को कुक करेंगे ताकि अच्छी तरह से दोनों साइड से चिकन हमारा जो कुक भी हो जाए और इसके अंदर मसाले भी चले जाएं। तो इसके बाद फिर हम शामिल करेंगे अपनी वेजिटेबल। ये देखिए हमारा चिकन अच्छे से रेड होना शुरू हो गया, चिकन का कलर भी चेंज होना शुरू हो गया और हमारा मसाला भी तो सारा हमारी ग्रेवी टाइप बन गया। अब हम इसमें शामिल कर लेते हैं थोड़ा सा पानी ताकि अच्छी तरह हमारा चिकन गल जाए। इसमें हम चमचा हिलाते जाएंगे और दोनों साइड से हम चिकन को अच्छे से पकाएंगे ताकि मसाले इसके अंदर चले जाएं और इसमें से स्पाइसेस का भी टेस्ट आए। ये देखिए तकरीबन मसाला हमारा रेडी है, चिकन भी रेडी है, अच्छे तरह से हमने इसको पकाया। अब इसमें शामिल करेंगे वेजिटेबल जो हमने ऑलरेडी चॉप करके रखी हुई थी, वो हमने इसमें शामिल कर दी है। वेजि वेजिटेबल शामिल करने के बाद हम इसमें शामिल करने के बाद वेजिटेबल को हम तकरीबन पाँच से सात मिनट तक पकाएंगे। हल्की फ्लेम पे, लो फ्लेम पे हम पकाएंगे फिर ताकि जो हमारी वेजिटेबल है वो अच्छे से गल जाए। और फिर हम शामिल करने जा रहे हैं इसमें। अब ये हमारी वेजिटेबल गलने के बाद हम शामिल करने जा रहे हैं chick peas lentils. हम ये सारी इसमें ऐड कर देंगे। फिर हम इसको थोड़ी देर में तकरीबन पाँच मिनट के अंदर अंदर हमारी जो सालन है वो हमारा रेडी हो जाएगा। हम इसके अंदर खूब चमचा हिलाएंगे ताकि ये मसाले, चिकन और दाल और वेजिटेबल जो हमने ऐड की थी वो सारे कंबाइन हो जाएं। मैंने चिकन और दाल को सबको अब मिक्स कर दिया। मिक्स करने के बाद हम थोड़ी देर इसको कवर करके तो लो फ्लेम पे थोड़ा सा हम इसको रखेंगे ताकि ये अपना पानी जो छोड़े वेजिटेबल और दाल, वो दाल मिक्स करने के बाद थोड़ा सा पानी छोड़ेंगे तो फिर हम उसको थोड़ा ड्राई भी कर लेंगे और इतनी देर में मसालों का टेस्ट भी दाल और चिकन और वेजिटेबल में आना शुरू हो जाएगा। ये देखिए इसने पानी छोड़ा था सालन ने, तो हमारा ये कलर भी देखिए अब बिल्कुल चेंज हो गया पहले के निस्बत। फिर हम इसमें चमचा हिलाएंगे, तो चमचा हिलाने के बाद फिर हम इसमें शामिल करेंगे गरम मसाला पाउडर। अब हम शामिल करेंगे ए वन टेबल स्पून गरम मसाला पाउडर, तो वो हम शामिल करेंगे। और इसके साथ हम शामिल करेंगे कसूरी मेथी और थोड़ा सा ग्रीन कोरिएंडर लीव्स, वो इसमें चले जाएंगे। गरम मसाला पाउडर और ग्रीन कोरिएंडर लीव्स डालने के बाद हम फिर से इसमें चमचा हिलाएंगे ताकि ये सारे मिक्स हो जाएं अच्छे से। चम्मच हिलाने के बाद हम इसको तो दो तीन मिनट के लिए हम दम पे लगाएंगे। इसके बाद हमारा सालन तैयार है, आप इंजॉय कर सकते हैं। ओके, अल्लाह हाफिज़।